हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मा मिनी व्लॉग रिया व्लॉग आप देख सकते हैं आज धूप अच्छी निकली है तो हम लोग धूप में बैठे हैं और मैंने अपने साथ अपनी पेट लालू को भी लेके रखा है लालू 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 इधेर आओ इधेर आओ इधेर आओ इ लालू अभी लालू को हमने धूप में इसलिए रखा है क्योंकि अभी इसका एकवेरियम साफ हो रहा है मेड इसका एकवेरियम साफ कर रही है तब तक केले लालू थोड़ी देर हमारे साथ धूप में बैठी है सनलाइट बहुत ज़रूरी है चाहे वह किसी की लिये भी हो लेकिन सनलाइट बहुत ही ज़रूरी है बोडी में सनलाइट, विटा मिन डी इनकी कमी होने से हमें बहुत सारी डीजीज भी हो सकती है Ostheoporesis बड़ो में हो सकती है ikets छोटों में हो सकती है तो डॉक्टर भी एडवाइस करते हैं कि आपको दूप में बैठना है धूप मतलब विटमिन डी इसे लिए हम लोगों ने लालु को अपने पास रखा है हम चाहे तो लालु को अपने घर के अंदर भी रख सकते थे लेकिन हम लोगों ने उसे सनलाइट में रखा और यह लालु को आप देख सकते हैं कितने अच्छ जालू अब देख सकते हैं मैंने इनके स्टून को भी धूप में डाला है धूप से इसके सारे बैक्टीरिया मर जाएंगे इसलिए हम लोगों ने इसको धूप में भी रखा है एक्वेरियम इसका जस्ट क्लीन ही हो रहा है इसको भी सनलाइट बहुत ज़रूरी है मैं अभी बाहर स्टून आप लोगों को दिखा रही थी उसके बाद देखो ये छोटी से गाय भी हमारे घर के पहार आके खड़ी हुई है ये जा रही है देखिए फ्रेंड्स ये गाय फिर से आ रही हमारे घर के पास चले गई फिर से चले गई ये गाय ये गाय हमारे खर में रोज आना जाना करती है ये आती है और फिर चले जाती है मिलते हैं न्यू वीडियो में तब तक के लिए बाबाई प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल मैं अजये प्लीजा के लाइक, ये तेर शे मोरे चाह मिलते हैं अफिको प्लीजए्स के लगवते हैं